एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2022 के लिए जो हमने हिस्ट्री की क्लास शुरू की थी, उसमें अभी तक हमने दो वीडियो अपलोड किया है। उन दो वीडियो में हमने सिंधु घाटी सभ्यता को पूरे डिटेल में कवर किया था। इसके बाद अगला टॉपिक हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपका जो सिलेबस दिया गया उसी के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं। तो सेकेंड टॉपिक आपका आज का है वैदिक संस्कृति का। वैदिक संस्कृति से जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट हो सकते हैं उनको आज से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। वैदिक संस्कृति आपका दो पार्ट में आप तक पहुंचाया जाएगा। फर्स्ट पार्ट में हम देखेंगे ऋग्वैदिक काल को और दूसरे पार्ट में हम देखेंगे उत्तर वैदिक काल को। तो यह हमारा तीसरा वीडियो है और इतिहास का सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके इसकी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। अगर आप 2022 पीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को फॉलो करते रहिएगा। जितना भी आपका सिलेबस दिया गया है वह ए टू जेड कंप्लीट करवाया जाएगा हमारे Pariksha World चैनल पे। तो यह हमारा तीसरा वीडियो है UPSSSC PET history की क्लास का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हमने देखा था सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। इसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता के बाद आगे क्या जो जीवन होता है उसके बारे में हमें जो जानकारी है वह वेदों के माध्यम से पता चलती है। इसलिए वे इस इस टाइम पीरियड को हम वैदिक संस्कृति के नाम से जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जो भी जीवन है हमें वेदों के माध्यम से उसके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इसी कारण से इसको हम वैदिक संस्कृति के नाम से भी जानते हैं। तथा वैदिक संस्कृति को जो है इस जो है आर्यों के द्वारा संस्थापित माना जाता है, यानी कि आर्यों को आर्यों को जो है इस संस्कृति का संस्थापक हम मानते हैं। इस कारण से वैदिक संस्कृति को हम आर्य संस्कृति भी कहते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यानी कि जो आपकी वैदिक संस्कृति थी इसका जो संस्थापक है आर्यों को माना जाता है, जिस कारण से इस संस्कृति को हम आर्य संस्कृति भी कभी-कभी कह देते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ये वाला पॉइंट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वह नगरीकृत सभ्यता थी। किस प्रकार की सभ्यता थी? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वह नगरीकृत सभ्यता थी, हमने पढ़ा था। परंतु वैदिक संस्कृति आपकी जो थी यह एक ग्रामीण संस्कृति थी। ये मेजर डिफरेंस आपको याद रखना है। बहुत बार एग्जाम में इनसे प्रश्न पूछा जाता है कि जो वैदिक संस्कृति थी किस प्रकार की संस्कृति थी, तो आपकी ग्रामीण संस्कृति हुआ करती थी वैदिक संस्कृति, और आपका जो सिंधु घाटी सभ्यता था वह एक नगरीय संस्कृति थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, नगरीकृत सभ्यता थी आपकी सिंधु घाटी सभ्यता थी। डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। जो मैक्स मूलर था, मैक्स मूलर ने आर्यों का जो मूल निवास वह मध्य एशिया बताया था, यानी कि आर्यों का जो मूल निवास था वह मध्य एशिया था, यह बताया गया है विद्वानों के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद जो वैदिक काल है इसको हम दो भागों में विभाजित करते हैं। एक भाग होता है ऋग्वैदिक काल और दूसरा आपका होता है उत्तर वैदिक काल। तो इस वीडियो में हम ऋग्वैदिक काल के बारे में ही बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो यहाँ पे हम बात करेंगे ऋग्वैदिक काल में। ऋग्वैदिक काल का जो टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए, 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व तक था आपका ऋग्वैदिक काल। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो भी मैं की पॉइंट, जो भी फैक्ट और पॉइंट मैं आपको बताते चलूँगा, इनको लाइन वाइज लिखते चलना है आपको। इनसे बाहर आपके एग्जाम में कोई भी प्रश्न पूछा नहीं जाएगा। तो जो भी टू द पॉइंट में आपको बातें बताते चलूँ, कम से कम इनको आप नोट डाउन करते चलिएगा अपने नोट्स में। तो पहली चीज़ क्या है इसमें आपको याद रखनी है, और भारतीय आर्यों के संबंध में प्रथम जानकारी हमें ऋग्वेद से प्राप्त होती है। आप याद कर लीजिएगा, भारतीय आर्यों के संबंध में जो प्रथम जानकारी है हमें ऋग्वेद से प्राप्त होती है। ऋग्वेद में आर्य शब्द का जो है 36 बार उल्लेख मिलता है, आप याद कर लीजिएगा। ऋग्वेद में आर्य शब्द का जो है 36 बार उल्लेख मिलता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ईरानी भाषा का जो ग्रंथ था अवेस्ता, आप याद कर लीजिएगा, ईरानी भाषा का एक ग्रंथ था जिसका नाम था अवेस्ता, और ऋग्वेद में जो है अनेक बातों में समानता देखने को मिलती है। सिंधु आर्यों की सबसे प्रमुख नदी थी, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। जो सिंधु नदी थी यह आर्यों की जो है सबसे प्रमुख नदी थी, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऋग्वेद में जो है सिंधु नदी का बार बार उल्लेख देखने को मिलता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और ऋग्वेद में उल्लेखित दूसरी जो प्रमुख नदी थी वह थी सरस्वती। सरस्वती को जो है नदीतमा के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है सर्वश्रेष्ठ नदी, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यानी कि ऋग्वेद में दूसरी नदी जो उल्लेखित है वो है सरस्वती नदी, जिसको हम नदीतमा भी, जिसको नदी नदीतमा के नाम से जाना जाता था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, ऋग्वेद में नदीतमा के नाम से जाना गया है किसको, तो और सिंधु सॉरी सरस्वती नदी को। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न देखने को मिलता है। इसके बाद आर्यों का जो निवास स्थान है उसको सप्त सैंधव कहा गया। क्या कहा गया है? आर्यों के निवास स्थान को सप्त सैंधव कहा गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद नदी की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो, तो नदियों में जो है ऋग्वेद में गंगा का एक बार उल्लेख मिलता है और यमुना का जो उल्लेख है तीन बार किया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। गंगा नदी का जो उल्लेख है ऋग्वेद में वो एक बार किया गया है और यमुना का जो उल्लेख है वह तीन बार किया गया है, तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा सिंधु की सब, सब सिंधु जो नदी थी यह आर्यों की सबसे फेमस नदी थी, सबसे प्रमुख नदी थी तथा ऋग्वेद में जो है सबसे ज़्यादा इसी का उल्लेख किया गया है सिंधु नदी का। और दूसरी नदी जो आपकी है सरस्वती नदी, जिसे नदीतमा के नाम से जाना जाता था, यह फेमस नदी थी उस समय, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद आर्यों का जो निवास स्थान मैंने आपको बताया सप्त सैंधव कहा गया है आर्यों के निवास स्थान को। तो सप्त सैंधव शब्द का जो प्रयोग है आर्यों के निवास स्थान के लिए किया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है।
इसके बाद ऋग्वैदिक कालीन जो नदियां हैं उनका आधुनिक नाम आप देख लीजिए, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो ऋग्वैदिक कालीन ये इंपॉर्टेंट नदियां हैं और इनका आधुनिक नाम क्या है यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे आपका परुष्णी नदी को हम वर्तमान में रावी के नाम से जानते हैं, परुष्णी को वर्तमान में रावी के नाम से जाना जाता है। सतुद्री को वर्तमान में हम सतलज के नाम से जानते हैं। परुष्णी को रावी हो गया, सतुद्री को सतलज हो गया, और सदानीरा, सदानीरा को हम किस नाम से जानते हैं? तो सदानीरा को हम गंडक के नाम से जानते हैं। अस्कनी को हम किस नाम से जानते हैं? तो अस्कनी को जो है आपका चिनाब नदी के नाम से जाना जाता है। वितस्ता को हम झेलम के नाम से जानते हैं, वितस्ता को झेलम के नाम से जाना जाता है। और इसके बाद बिपाशा को जो है ब्यास नदी के नाम से जाना जाता है। तो प्राचीन नाम और आधुनिक नाम नदियों के आपके पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। जो ऋग्वैदिक काल की नदियां हैं उनका वर्तमान में नाम क्या है, आधुनिक नाम क्या है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है मैच द फॉलोइंग के रूप में, या ऐसे भी पूछ लिया जाता है एमसीक्यूज के फॉर्म में। इसके बाद और राजनीतिक व्यवस्था की अगर हम बात करें कि ऋग्वैदिक टाइम पीरियड में, ऋग्वैदिक काल में किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था थी, तो आइए देख लेते हैं। आर्यों की जो प्रशासनिक इकाई थी उसको हम, आर्यों की प्रशासनिक इकाई कौन कौन सी थी? कुल, ग्राम, वीस, जन। ये जो थी आपकी आर्यों की जो है प्रशासनिक इकाई थी, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। कुल, ग्राम, वीस, जन, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है आर्यों की प्रशासनिक इकाई के बारे में। कुल के प्रमुख को हम कुलक कहते थे, ग्राम के मुखिया को ग्रामणी कहा जाता था। ये आप याद कर लीजिए, ग्रामीण परिवेश में आपसे पूछा जा सकता है। ग्राम के मुखिया को हम ग्रामणी कहते थे आपके ऋग्वैदिक काल में, और विष के प्रधान को विस्पति कहा जाता था, और जन के प्रमुख को जो है राजन कहा जाता था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, जो लोग लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं ये वाला पॉइंट आप याद कर लीजिएगा, ग्राम के मुखिया को ग्रामणी कहा जाता था ऋग्वैदिक काल में। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद कबीले का जो प्रधान होता था, कबीले के प्रधान को सीमित अधिकार ही प्राप्त थे। संभवतः कबीले की आम सभा, जिसको हम समिति के नाम से जानते थे, राजन या राजा को चुनती थी, यानी कि कबीले की जो आम सभा थी या समिति थी वह राजन या राजा को चुनती थी। तो फैक्ट आपको याद रखना है। ये राजनीतिक व्यवस्था की हम बात कर रहे हैं ऋग्वैदिक काल की। सभा और समिति दोनों ऋग्वैदिक काल की जनतांत्रिक संस्थाएं मानी जाती हैं, इंपॉर्टेंट है। सभा और समिति जो हैं दोनों ऋग्वैदिक काल की जनतांत्रिक जो हैं संस्थाएं मानी गई हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। जो राजा को सलाह देती थी, यानी कि सभा और समिति जो थी ये राजा को सलाह उस समय दिया करती थी। सभा जो हुआ करती थी वह श्रेष्ठ और संभ्रांत लोगों की संस्था हुआ करती थी, और समिति जो थी वह सामान्य लोगों की संस्था हुआ करती थी। तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। सभा जो है उच्च और संभ्रांत लोगों की संस्था हुआ करती थी, जो श्रेष्ठ लोग हुआ करते थे, और समिति जो थी वो लोकल लोग यानी कि जो सामान्य लोग हुआ करते थे उनकी संस्था हुआ करती थी।
समिति का अध्यक्ष जो है ईशान कहलाता था, आप याद कर लीजिएगा, जो समिति का अध्यक्ष हुआ करता था उसको हम ईशान के नाम से जानते थे उस समय, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। स्त्रियाँ जो हैं सभा और समितियों में भाग ले सकती थी। ऋग्वैदिक काल में आप देखेंगे कि जो स्त्रियों की दशा थी वह काफ़ी अच्छी थी ऋग्वैदिक काल में। जैसे जैसे हम उत्तर वैदिक काल की तरफ बढ़ते जाएंगे ठीक इसका विपरीत आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट देखिएगा, इसके बाद जो ऋग्वैदिक काल में आपको पढ़ाऊंगा वो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर आप इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखे रहेंगे तो ठीक इसका विपरीत चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। उत्तर वैदिक काल में जो जो चीज़ें इसमें नहीं हुआ करती थी बाद में वे चीज़ें जो हैं उत्तर वैदिक काल में होने लगी। तो आपको ऋग्वैदिक संस्कृति का दोनों वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखना है। तो उत्तर वैदिक काल जो था इसमें जो स्त्रियों की दशा जो थी काफ़ी अच्छी हुआ करती थी और स्त्रियां जो हैं सभा और समितियों में भाग लिया करती थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद दैनिक प्रशासन के कुछ अधिकारी राजा की मदद करते थे। आप याद कर लीजिए, दैनिक प्रशासन में कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी हुआ करते थे जो राजा की मदद करते थे, जिनमें सेनानी और पुरोहित प्रमुख थे। जनता जो है स्वेच्छा से राजा को अंश दिया करती थी, जिसे हम बलि के नाम से जानते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्वेच्छा से, यानी कि जनता के ऊपर यह निर्भर यह छोड़ दिया गया था कि जनता का मन है तो वे अंश दे, अंश दे या न दे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में जब आप जाएंगे तो यह जो अंश था, जो उसको बाद में कर के नाम से हम जानने लगे, कर जो था यह सबके लिए अनिवार्य कर दिया गया था। तो इसी प्रकार से बहुत सारी चीज़ें जो हैं उत्तर वैदिक काल में आपकी परिवर्तित हो जाती हैं। तो आपका जो ऋग्वैदिक काल था इसमें जनता स्वेच्छा से राजा को अंश देती थी, इसको हम बलि के नाम से जानते थे। ऋग्वेद में चारागाह या बड़े जत्थे के प्रधान को हम वज्रपति कहते थे, यानी कि ऋग्वैदिक ऋग्वेद में जो है चारागाह या बड़े जत्थे के प्रधान को वज्रपति कहा गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है और डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पे वज्रपति नहीं होगा, व्राजपति होगा, व्राज इस प्रकार से लिखा गया है, व्राजपति कहा जाता था किसको? तो ऋग्वेद में चारागाह या बड़े जत्थे के प्रधान को व्राजपति कहा जाता था। इसके बाद ऋग्वेद में जो है दुर्गपति के लिए पूरब और गुप्तचर के लिए स्पर्श शब्द का प्रयोग किया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऋग्वेद, ऋग्वेद में जो है दुर्गपति के लिए पूरब और गुप्तचर के लिए स्पर्श शब्द का प्रयोग किया गया है। युद्ध में जो है कबीले का नेतृत्व कौन करता था? राजा करता था। इंपॉर्टेंट है, युद्ध में कबीले का जो नेतृत्व है वह राजा किया करता था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद युद्ध के लिए ऋग्वेद में गविष्टि शब्द का प्रयोग हुआ है, जिसका अर्थ होता है गायों की खोज, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यानी कि जो भी ऋग्वैदिक काल में युद्ध युद्ध थे वे गायों के लिए ही लड़े गए थे, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यानी कि युद्ध में <clears throat> युद्ध के लिए ऋग्वेद में गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया है और गविष्टि का मतलब होता है गायों की खोज। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
इसके बाद एक फेमस युद्ध भी लड़ा गया था और ऋग्वैदिक काल में, जिसका नाम था दशराग का युद्ध। तो ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराज्ञ युद्ध का जो है उल्लेख देखने को मिलता है, जो परुष्णी यानी कि रावी नदी के तट पर भरत जन और दस अन्य जनों के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में जो है भरत जन के प्रमुख सुदास की जीत होती है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। अब हम देखेंगे सामाजिक वर्गीकरण किस प्रकार का हुआ करता था ऋग्वैदिक काल में। इम्पोर्ट में जो है पहले में हमने क्या देखा है, इस, इससे पहले हमने देखा कि किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था हुआ करती थी आपके ऋग्वैदिक काल में। अब हम देखेंगे सामाजिक वर्गीकरण किस प्रकार का हुआ करता था ऋग्वैदिक काल में। एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, जो अथर्ववेद हमारा है, अथर्ववेद में सभा सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया। ये फैक्ट आप याद देखिएगा, अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। तो चलिए सामाजिक वर्गीकरण के बारे में पढ़ लेते हैं जो ऋग्वैदिक काल में मौजूद था। तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में चतुर्वर्ण का उल्लेख है, तो आप याद कर लीजिएगा। ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में चतुर्वर्ण का उल्लेख आपको देखने को मिलेगा। इसमें कहा गया है कि ब्राह्मण विराट पुरुष ब्रह्मा के मुख से, क्षत्रिय भुजाओं से, वैश्य जांग से और शूद्र पैरों से उत्पन्न हुए हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। समाज जो था पितृसत्तात्मक था। इसमें बताया गया कि ऋग्वैदिक काल में जो समाज हुआ करता था वह पितृसत्तात्मक हुआ करता था, किंतु महिलाओं की जो स्थिति थी वह सम्मानजनक थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। स्त्रियाँ जो थी उस समय <clears throat> अपने पति के साथ यज्ञ में आहुति दे सकती थी। इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। ऋग्वैदिक काल में जो स्त्रियाँ हुआ करती थी अपने पति के साथ यज्ञ में आहुति दे सकती थी। इसके बाद और समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल थी जिसका मुखिया पिता होता था। आप याद कर लीजिएगा, जो है <clears throat> ऋग्वैदिक काल में समाज की जो सबसे छोटी इकाई थी वह परिवार या कुल हुआ करती थी जिसका मुखिया पिता होता था, जिसे हम कुलब के नाम से भी जानते थे। तो आप याद कर लीजिएगा, पिता को जो है कुलब के नाम से मुखिया माने पिता को जो है कुलब के नाम से भी जाना जाता था, जिसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद <clears throat> आपका जो ऋग्वैदिक काल था, ऋग्वैदिक काल में नियोग प्रथा तथा विधवा विवाह का प्रचलन था। आप याद कर लीजिएगा, ऋग्वैदिक काल में नियोग प्रथा तथा विधवा विवाह का प्रचलन था, किंतु बाल विवाह, पर्दा प्रथा तथा का जो प्रचलन था वह देखने को नहीं मिलता था। यानी कि विधवाओं का जो विवाह था उस समय हुआ करता था। आप याद कर लीजिएगा, जो ऋग्वैदिक काल था उस समय विधवा विवाह का प्रचलन था। तो इसके बारे में आप क्या देखना कि तो ऋग्वैदिक काल में बाल विवाह और पर्दा प्रथा देखने को नहीं मिली थी। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। आप समझ सकते हैं किस प्रकार से उस समय का समाज कितना अच्छा हुआ करता था ऋग्वैदिक काल का। इसके बाद आजीवन अविवाहित रहने वाली महिलाओं को जो है अमाजू कहा जाता था। यानी कि ऋग्वैदिक काल में जो भी महिलाएँ आजीवन उम्र भर अविवाहित रहती थी उनको अमाजू कहा जाता था।
ऋग्वेद में वनस्पतियों से सोमरस बनाने की विधि का वर्णन वर्णन है, जो आर्यों का प्रिय पेय पदार्थ था। आप याद कर लीजिएगा, ऋग्वेद में वनस्पतियों से सोमरस बनाने की विधि का वर्णन किया गया है तथा यह जो सोमरस था यह आर्यों का एकदम पसंदीदा पेय पदार्थ हुआ करता था। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। तो यहाँ पे हमने <clears throat> सामाजिक वर्गीकरण को देख लिया है। अब हम देखेंगे आर्थिक क्रियाकलाप किस प्रकार का होता था ऋग्वैदिक काल में। तो गाय या सांड की अत्यधिक चर्चा के कारण ऋग्वैदिक काल को हम पशुचारक भी कहते हैं। तो आप याद कर लीजिएगा, गाय और सांड की अत्यधिक चर्चा के कारण ऋग्वैदिक जो आर्य हैं, ऋग्वैदिक आर्यों को पशुचारक भी कहा जाता है। गाय को सबसे उत्तम धन माना जाता था और इसे अघन्या यानी कि ना मारे जाने योग्य पशु भी कहा जाता था। यानी कि गाय को जो है सबसे उत्तम धन माना जाता था ऋग्वैदिक काल में और गायों को जो है अघन्या कहा जाता था। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि ऋग्वैदिक काल में अघन्या शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था, तो गायों के लिए किया जाता था। घोड़ा एक महत्वपूर्ण पशुधन हुआ करता था ऋग्वैदिक काल में, इसके बारे में आपको याद रखना है। जो घोड़ा था यह इंपॉर्टेंट पशुधन हुआ करता था ऋग्वैदिक काल में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऋग्वैदिक आर्यों द्वारा धातु के रूप में सर्वप्रथम तांबे का प्रयोग किया गया था, इंपॉर्टेंट है, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। जो ऋग्वैदिक आर्य थे इनके द्वारा सर्वप्रथम धातु के रूप में किसका प्रयोग किया गया था, तो तांबे का प्रयोग किया गया था। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद आखिरी पॉइंट आपका है यहाँ पे ऋग्वैदिक काल का, वो है धार्मिक विश्वास। किस प्रकार का धार्मिक विश्वास हुआ करता था ऋग्वैदिक काल में, उसको देख लेते हैं। तो इंद्र ऋग्वैदिक आर्यों के प्रमुख देवता थे उस समय, आप याद कर लीजिएगा जो इंद्र थे ये ऋग्वैदिक आर्यों के प्रमुख देवता थे। इंद्र जिनको हम पुरंदर के नाम से भी जानते हैं, पर सर्वप्रथम ढाई सौ सूक्त हैं तथा इन्हें बादल का देवता माना जाता है। यानी कि इंद्र पर जो है सर्वाधिक ढाई सौ सूक्त आपको देखने को मिलेंगे और इंद्र को जो है बादल का देवता माना गया है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद दूसरे स्थान पर अग्नि था, अग्नि का जो है दूसरा स्थान था और अग्नि पर जो है दो सौ सूक्त देखने को आपको मिलेंगे। अग्नि को मनुष्य और देवताओं देवताओं के बीच जो है मध्यस्थ की भूमिका निभाने वाला देवता के रूप में पूजा जाता था। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। पहले स्थान पर देवताओं में इंद्र का स्थान था जिन पर सर्वाधिक ढाई सौ सूक्त आपको देखने को मिलेंगे और दूसरे स्थान पर अग्नि का स्थान था, अग्नि पर जो है दो सौ सूक्त आपको देखने को मिलेंगे। और जो अग्नि थी, अग्नि को मनुष्य और देवताओं के बीच जो है मध्यस्थ की भूमिका निभाने वाले देवता के रूप में पूजा जाता था। वरुण भी इस समय प्रमुख देवता थे जो ऋतु के नियामक हुआ करते थे। इसके बाद ऋग्वेद में कुछ देवियों का भी उल्लेख है, जैसे अदिति और उषा, किंतु ऋग्वैदिक काल में देवियों की जो है प्रमुखता नहीं थी। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। ऋग्वेद में कुछ देवियों का भी उल्लेख देखने को मिलता है, जैसे अदिति और उषा, किंतु ऋग्वैदिक काल में देवियों की जो है प्रमुखता नहीं हुआ करती थी।
इसके बाद स्तुति पाठ और यज्ञ बलि उपासना की मुख्य रीति हुआ करती थी, यानी कि आपका जो ऋग्वैदिक काल था उस, उसमें जो है स्तुति पाठ और यज्ञ बलि उपासना की जो है मुख्य जो है रीति उस समय हुआ करती थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऋग्वेद काल में कर्मकांड का अभाव था, तो आप याद कर लीजिएगा ऋग्वेद काल में जो है कर्मकांड का अभाव देखने को मिला था। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। पूषण जो थे ऋग्वैदिक काल में पशुओं के देवता थे, जो बाद में उत्तर वैदिक काल में जो है शूद्रों के देवता हो गए। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। जो पूषण थे, पूषण ऋग्वैदिक काल में पशुओं के देवता थे, जो उत्तर वैदिक काल यानी कि इसके बाद जो हम काल पढ़ेंगे उत्तर वैदिक काल, आगे चलकर पूषण आपके उत्तर वैदिक काल में शूद्रों के देवता हो गए। तो यहाँ पे हमने इंपॉर्टेंट जो भी की पॉइंट बन सकते थे उत्तर वैदिक काल के, उन, उनको हमने एक ही वीडियो में कवर कर लिया है। इसके बाद इसका एक और वीडियो आपके सामने मैं लाऊंगा और अगले वाले वीडियो में हम कवर करेंगे उत्तर वैदिक काल को। इस वीडियो में हमने ऋग्वैदिक काल को देखा है और आगे वाला, आगे वाला जो वीडियो आपका होगा उसमें हम उत्तर वैदिक काल को देखेंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद ही आप उत्तर वैदिक काल को देखिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.